हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज शेयर करूँगी आप लोगों के साथ हांडी वाली कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी, जो वेजिटेरियन लोगों के लिए वेज मीट भी कही जाती है। और ये देखने में भी कम मीट से कम नहीं लगता, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में भी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करती हूँ। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक के जी कटहल लिया है, लगभग पाँच से छः कच्चे आलू के छिलके को साफ़ करके दो दो पार्ट्स में कट कर लिया है। यहाँ मैंने पाँच से छः प्याज लिए हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ ली है और अदरक लिया है यहाँ पर। ये देखिए, अदरक और लहसुन को हम अच्छे से कूच लेंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करती हूँ। कढ़ाई गर्म हो गई है, अब इसमें ऐड करूँगी सरसों का तेल। तो सबसे पहले हम आलू फ्राई करके निकालेंगे। ये देखिए, मैं सारी चीज़ें कच्ची नहीं डाल रही हूँ। ये आलू सबसे पहले मैं फ्राई कर लूँगी अच्छे तरीके से। ये देखिए, अब इसमें सॉल्ट ऐड करूँगी। और यहाँ अदरक लहसुन था ना, उसको मैंने अच्छे से कूच लिया है, क्योंकि हमें सारे मसाले खड़े यूज़ करने हैं और ताज़ा ही डालना है। तो आलू फ्राई हो गया है, अब इसमें तेल है तो डालूँगी इस कटहल, और कटहल को भी अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी। इसमें भी डालूँगी नमक। ये देखिए, इसको भी अच्छी तरीके से भूनूँगी। ये देखिए, अब इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो चलिए पैन ले लेते हैं और सारी चीज़ों को मिलाना शुरू करते हैं। सबसे पहले डाला है प्याज। ठीक है, देखिए कटहल भी हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल फ्राई होके। तो चलिए कढ़ाई गर्म हो है तो हमें तेल भी गर्म करना है। इसके साथ साथ मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर एवरेस्ट का काश्मीरी लाल मिर्च और एवरेस्ट का मीट मसाला। तो यहाँ तेल मैंने गर्म कर लिया है क्योंकि हम पका हुआ तेल यूज़ करेंगे। और ये देखिए हांडी भी चढ़ा दिया है मैंने। हांडी की कलर आपको लग रही होगी ना, मैंने एक दो बार इसमें ना तंदूरी चाय बनाया था, जिसकी वजह से इसका कलर ऐसा लग रहा है, पर कोई बात नहीं, सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी इसमें। तो ये देखिए कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं मैंने, जैसे दालचीनी, तेज़ पत्ता यानी बे लीफ, ये बड़ी इलायची है, सूखी लाल मिर्च है, जीरा, छोटी इलायची, ये सारी लौंग भी है इसमें, ये सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गई है, देख रहे हैं ना इसमें अच्छे से भाप निकल रही है। तो ये हम किसी भी करछी स्पून की मदद से ना इसको तेल को अच्छे तरीके से थोड़ा सा हांडी में डालेंगे और सारे जो खड़े मसाले थे ना उसको मैंने डाल दिया है। ये देखिए, चलिए इस बार की चीज़ें मिक्स करना शुरू करते हैं। सबसे पहले डाला है थोड़ा सा गर्म तेल, ये देखिए।
अब इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा तेल और और बाकी की चीज़ें ऐड कर लेती हूँ, जैसे कि आलू जो फ्राई करके रखी थी ना वो। इसमें अब ऐड करूँगी कटहल। तो चलिए अदरक और लहसुन को कूच के रखा था ना, उसको भी ऐड कर दिया है। अब बाकी मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर थोड़ा अच्छे से जाएगा ताकि सब्ज़ी का जो कलर है वो काफ़ी खूब खूबसूरत सा आता है और काफ़ी खिला खिला सा लगेगा, देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। तो अब इसमें थोड़ा सा जाएगा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डालूँगी इसमें टेस्ट के लिए और खुशबू के लिए। ये जाएगा थोड़ा सा मीट मसाला, क्योंकि हम इसको मीट के तरीके से बना रहे हैं तो थोड़ा सा मीट मसाला ऐड किया है इसमें। इसमें जाएगा एवरेस्ट का काश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर काफ़ी अच्छी आएगी। अब सब्ज़ी के क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक जाएगी। ये सारी चीज़ें डाल दी है मैंने। अब इसको अच्छे तरीके से मिलाना है। ये देखिए सारी चीज़ें मैंने मिला दी है अच्छे से। तो अब इसको जो सारी चीज़ें हमने मिला दी है ना, अब ये सारी चीज़ें हांडी में डालेंगे। ये देखिए आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें, बिल्कुल थोड़ा सा, बहुत बिल्कुल मत ऐड करें। अब यहाँ पे ढक्कन लगा दिया है, यहाँ पर मिट्टी का ढक्कन नहीं था मेरे पास तो मैंने स्टील का यूज़ किया है और आटे का डो प्रिपेयर कर लिया था। ये हमें साइड में लगा देना है ताकि भाप बिल्कुल भी हमारा कहीं से भी ना आए और ये अच्छी तरीके से अंदर से पक जाए। तो इसको रखा है बिल्कुल लो फ्लेम पे, देख सकते हैं आप। तो चलिए आधे घंटे हो गए हैं और अब हम देखते हैं सब्ज़ी कैसी बनी है। ये देखिए, वाओ, लग रही है ना काफ़ी बेहतरीन। इसमें हमारा मेहनत भी कम है, आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है कोई चीज़ या भूनने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद भी कितनी बेहतरीन सब्ज़ी बनती है, आप ये देखिए। मैं निकाल कर दिखाती हूँ इसमें से। लग रही है ना काफ़ी बेहतरीन वेज Handi Meat. ये देखिए। तो अगर आपके घर कोई गेस्ट आए जो वेजिटेरियन हो तो आप उनको ये वेज Handi Meat ज़रूर बनाकर खिलाएँ और मुझे फीडबैक अपना ज़रूर दें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए, लग रही है ना बेहतरीन। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर पूरियाँ बनाई है, थोड़ी सी स्टफिंग वाली पूरियाँ बनाई है, थोड़ी सी सादा वाला पूरियाँ बनाई है। इसके साथ साथ मैंने पुआ भी बनाया है। तो ये मेरा पूरा प्लेट रेडी हो गया है। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए, तो चलिए मिलती हूँ आप लोगों के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।